ए ज़िंदगी तुझे ढूंढूं कहाँ, तुझे ढूंढूं कहाँ। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और मेरा छोटू सा बेबी आपको भी हाय बोल रहा है, सलाम कर रहा है। और आप लोग ठीक होंगे। और आज जो व्लॉग मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना, वो व्लॉग है beauty tips का और daily life के ऊपर। तो आप लोग मेरे साथ रहिएगा और व्लॉग एंजॉय कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो नहीं मिलती यूट्यूब पे आपको, वो मेरे से आपको मिलेगी beauty tips के हवाले से, पार्लर्स के हवाले से, ब्लीच के हवाले से, जो हर्बल ब्लीच होती है वो किस तरह होती है, और जो टीनेजर्स गर्ल्स की ब्लीच बनाई जाती है वो किस तरह बनाई जाती है। तो ये सब चीज़ें आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। हम आ गए हैं किचन की साइड। किचन में हमारे काम हो रहे हैं, सुबह का टाइम है और सुबह से ऐसा होता है कि ना नाश्ता वगैरह होता होता है, नाश्ते का टाइम होता है। हम आ गए किचन के साइड। किचन में ज़ाहिर सी बात है सुबह का टाइम है, नाश्ते की तैयारी हो रही है, नाश्ता बन रहा है और नाश्ते से फ़ारिग होके फिर किचन के बाकी काम वगैरह की तरफ जाऊंगी। और आज मैं आप लोगों को बताते जाऊँ, जब हम किचन में बहुत ज़्यादा काम करते हैं, ज़ाहिर सी बात है क्लीनिंग करते हैं, हर किसी के पास तो मैड नहीं होती है, मासी नहीं होती है जो बर्तन वॉश करे और बहुत सारी चीज़ों को वॉश करे, स्टोव, चूल्हा, हर चीज़, ग्रीस, हर चीज़ को खुद ही मैनेज करना होता है। तो फिर क्या होता है कि हमारे हाथ पाँव की बहुत स्किन डैमेज हो जाती है और बहुत ज़्यादा टैन हो जाती है। जिस चीज़ किस्म का मौसम चल रहा है पाकिस्तान में और बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और जैसे बहुत ज़्यादा हम बाहर अंदर जाते हैं, मैं ऊपर की तरफ रहती हूँ, बहुत ही ज़्यादा सनलाइट होती है, इसमें अपनी स्किन केयर करना बहुत मुश्किल हो जाता है, आपको रिज़ल्ट नहीं मिल रहा होता। मेरे साथ भी कुछ इसी तरह हुआ था कि रिज़ल्ट इतने अच्छे नहीं मिल रहे थे और फिर उसके बाद मैंने अपनी ब्लीच को मैनेज किया, मैं ब्लीच अच्छे तरीके से बनाई और की, तो उसके बाद मुझे अच्छे रिज़ल्ट मिलना शुरू हुए। यहाँ मेरी किचन की सफाई हो रही है, क्लीनिंग हो रही है, आ, बर्तन वगैरह वॉश हो रहे हैं, डिशेस वगैरह, सारी चीज़ें मैंने क्लीनिंग कर ली है, शेल्फ साफ़ कर ली है, नाश्ते से फ़ारिग हो गए हैं, सुबह का टाइम है, सारे बर्तन जितने भी हैं वो सब डिशेस वॉश करके उनको क्लीन अप करके उनकी जगह के ऊपर रखना है। और फिर उसके बाद सब्ज़ी की तैयारी होनी है, लंच टाइम की होनी है। आज सब्ज़ी में जो मेरा बन रहा है वो है भिंडी, मसालेदार भिंडी बनाऊंगी मैं। ऐसा होता है कि पता नहीं होता है किसी को कि हम किस किस्म की ब्लीच इस्तेमाल करें। पार्लर्स में यह होता है कि ना वो एक जो बड़े बड़े जार होते हैं ना वो भर के रख लेते हैं आ, इसके ब्लीच पाउडर के, डेवलपर के, ब्लॉन्ड के, जो फेशियल ब्लॉन्ड और होते हैं ना वो भर के रख लेते हैं और फिर जो भी आता है ना उसको करते हैं। लेकिन वो कैसे करते हैं कि स्किन टाइप देखते हैं।
आप लोगों के साथ मैं डेली लाइफ भी शेयर करूँगी, beauty tips भी शेयर करूँगी, पार्लर्स की टिप्स भी शेयर करूँगी। आप लोगों को बहुत फ़ायदा मिलेगा मेरी चीज़ों से। बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल बातें आपको बताऊँगी जो आपको नहीं बताऊँगी, क्योंकि यूट्यूबर्स ऐसे होते हैं कि पूरी टोटल प्रोफेशनल बातें नहीं बताते। आप अगर काम भी सीखने जाते हैं ना किसी के पास ग्रूमिंग का, तो वो भी आपको सही से गाइड नहीं करता। यहाँ हम बताएंगे ज़्यादातर पार्लर्स में सिल्की की चीज़ें यूज़ होती हैं और यहाँ पे डेवलपर भी सिल्की के यूज़ होते हैं, क्योंकि क्यूने के डेवलपर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं और थिक से होते हैं। उनकी कैपेसिटी, उसका जो लिक्विड है वो थिक होता है। ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ किया जाता है, ट्वेंटी वॉल्यूम ही यूज़ किया जाता है सिल्की का। और इसके अलावा डर्मा भी बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाता है, जो क्विक ब्लू कलर का होता है और बहुत ज़्यादा क्विक आपको रिज़ल्ट देता है, लेकिन दस दिन में, बारह दिन में आपकी स्किन को ब्लैक कर देता है। हाथ पाँव की सफाई के लिए ब्लीच बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। तो क्या होता है कि हम जब हाथ पाँव की हैंड्स ब्लीच बनाते हैं, हैंड्स और फीट के लिए, तो हमें यही होता है कि हम उसको बहुत ज़्यादा नॉर्मल हम उसके बीच में पाउडर यूज़ करते हैं। जो इसका ब्लॉन्ड, फेशियल ब्लॉन्ड होता है ना, वो बहुत कम यूज़ करते हैं। हमें वो थोड़ा अपने फेस क्वांटिटी से ज़्यादा यूज़ करना है और उसके बीच में कोई भी हमें ये जो होता है एलोवेरा जेल हो गया या फिर क्या कहते हैं आ, कोई भी इस तरह का जो टी ट्री लोशन हो गया, वो ऐड नहीं करना, क्योंकि अगर हम ये चीज़ें ऐड करेंगे सिर्फ़ और सिर्फ हमें शाइनर ऐड करना है, अदरवाइज़ हमें इसके बीच में वो भी वन ड्रॉप। इसके अलावा हाँ वो ब्लॉन्ड होगा और फेशियल पाउडर और फिर उसके बाद जो ब्लीच पाउडर होगा और डेवलपर होगा। जस्ट हमें इसकी एक थिक सा मटेरियल बना के, इसका पेस्ट बना के अपने हैंड और फीट के ऊपर लगाना होता है। ऐसा होता है कि ना बाज़ औक़ात हम फ़ेस के लिए बनाते हैं, फ़ेस के ऊपर बहुत ज़्यादा जलन महसूस होना हो जाती है। जैसा कि अभी सर्दियाँ आएंगी तो हम उसमें क्या यूज़ करेंगे, सबसे पहले हम वासलिन लेंगे, थोड़ी सी उसका टच करेंगे फ़ेस के ऊपर, फिर उसके बाद हम लगाएंगे अपनी स्किन के ऊपर ब्लीच सर्दियों में, क्योंकि जल्दी से ना रैश पड़ जाते हैं और बहुत ज़्यादा स्किन बर्न हो जाती है। ये छोटी छोटी सी टिप्स होती हैं जो पार्लर्स में यूज़ की जाती हैं, जिसकी वजह से उनका जो पार्लर होता है ना वो चल रहा होता है और जो कस्टमर्स होते हैं ना उनको कोई भी नुकसान नहीं होता, बल्कि मैं वो उनको फ़ायदा ही होता है कि जी मेरी तो स्किन बहुत ज़्यादा रैश करती है, रेड स्किन है मेरी, मैं ब्लीच की तो कर ही नहीं सकती, आप तो बिल्कुल ब्लीच कम कीजिएगा, इतनी ज़्यादा ब्लीच मत कीजिएगा, इस तरह की बातें होती हैं ना पार्लर्स में। तो फिर क्या होता है कि उस उनको सेटिस्फाई कैसे करती हैं कस्टमर्स को, वो इस तरह करती हैं जो इस तरह की छोटी मोटी टिप्स होती हैं उन्हें फॉलो करती हैं, और फिर उसके बाद उनमें रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलता है। टीनेजर की ब्लीच आप लोगों को मैं बनाना सिखाऊंगी तो फिर वो भी आप लोग देखिएगा एंड में। आ, वो आएगा बीच के बीच में। आप लोगों ने एंड तक वीडियो देखना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। आप लोगों को daily vlogs, beauty tips, beauty parlours tips आपको मिलेंगी और आप लोगों को डेली लाइफ के ऊपर व्लॉग्स मिलेंगे इंशाल्लाह। आप लोग एंड तक वीडियो देखिएगा और मेरे मेरे चैनल। टीनेजर गर्ल्स की स्किन में ऐसा क्या होता है कि वो उनके बाल जो होते हैं, हेयर्स होते हैं, फेशियल्स जो हेयर होते हैं वो क्यों नहीं डार्क होते हैं, उनका कलर क्यों नहीं चेंज होता, ऐसा क्या बीच में ऐड करते हैं कि उनका कलर चेंज नहीं होता है और इस उनकी स्किन बहुत ज़्यादा फ्रेश फील होती है और इसके अलावा उनको इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं पड़ता। उस ब्लीच में ऐसा क्या डालते हैं। यहाँ पे मैं किचन की सफाई वगैरह कर रही थी। किचन की सफाई और फाइनली कंप्लीट होने वाली है। उसके बाद मेरा लंच टाइम शुरू हो जाएगा। लंच बना के फिर मैं आ, आपको स्किन केयर के बारे में बताऊंगी, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दूंगी, काफ़ी सारे ब्रांड की इन्फॉर्मेशन दूंगी कि क्या यूज़ करना चाहिए, क्या चीज़ यूज़ नहीं करनी चाहिए, किस चीज़ में आपको फ़ायदा है ब्लीच के प्रोडक्ट में और किस चीज़ में आपको फ़ायदा नहीं है। यहाँ मैं वेजिटेबल्स कट कर रही हूँ, वेजिटेबल्स लंच टाइम के लिए बना रही हूँ और यहाँ मैं कट करके रख दूँगी। आगे आप लोगों के साथ स्किन केयर शेयर करूँगी और इसके बाद कंटिन्यू करूँगी रेसिपी। स्किन की फ्रेशनेस के लिए वेजिटेबल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। हम मीट, चिकन और मटन खा खाते हैं तो इससे मतलब इतनी ज़्यादा फ्रेशनेस नहीं आती जितनी वेजिटेबल्स से आती है। ग्रीन वेजिटेबल्स अपनी लाइफ में रखें। स्किन केयर के ऊपर बात करेंगे और बात कर रहे हैं हम ब्लीच डेवलपर पर के डेवलपर किस तरह के यूज़ होते हैं पार्लर्स में। पार्लर्स में डेवलपर जो यूज़ होता है ना, सिल्की का होता है ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये जो इसकी जो कंसिस्टेंसी होती है ना, इसका जो लिक्विड होता है वो बहुत ज़्यादा लिक्विड ही होता है, इसकी थिक कंसिस्टेंसी नहीं होती है, क्योंकि क्यूना का जो होता है ना वो थोड़ा थिक होता है, इसलिए वो पार्लर्स में यूज़ नहीं होता। पार्लर्स में हमेशा वो चीज़ें यूज़ होती हैं जिनकी लिक्विड फॉर्म होता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम चलें और उनको ज़्यादा बेनिफिट हो। काफ़ी सारे पार्लर्स जो होते हैं ना, ये वेला की ब्लीच इस्तेमाल करते हैं, जो वेला की दस दिन बारह दिन के बाद बिल्कुल ब्लैक कर देती है स्किन को, जो एकदम से रिज़ल्ट देती है, एकदम से ब्लैक करती है। इसका जो पाउडर होता है ना, बिल्कुल क्रश होता है, बिल्कुल पाउडर फॉर्म का होता है और ये फ़ौरन रिज़ल्ट देता है। अगर आपने करनी है तो इसको आप यूज़ करें हाथ पाँव के ऊपर, हैंड फीट के ऊपर, फ़ौरन से रिज़ल्ट देती है, लेकिन ब्लैक भी फ़ौरन से ही करती है दस बारह दिनों में।
बाकी आपने फेस के ऊपर अगर ब्लीच यूज़ करनी है तो वो डर्माकॉस की है, ये बहुत ज़बरदस्त होती है, डर्मा प्योर डस्ट फ्री होती है, फेशियल ब्लॉन्ड ब्राइटनर होता है, ये देख सकते हैं आपको मैं इसका क्लिप दे रही हूँ। ये ब्राइटनिंग करता है और मॉइस्चराइजिंग करता है, नो इरिटेशन करता है, ये बहुत प्योरीफाइंग होती है और इसकी ज़बरदस्त किस्म की बनती है ब्लीच और ये फेस एकदम चमक जाता है और वाइट हो जाता है। जस्ट आप इसको यूज़ करें डर्माकॉस की डस्ट फ्री फेशियल ब्लॉन्ड को। आप इसके बीच में कुछ भी ऐड नहीं करें, आप इसका जो है डेवलपर भी यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपका डेवलपर ख़त्म हो गया, जैसे मेरा बिल्कुल फिनिश्ड हो गया था तो मैं इसके साथ यूज़ कर रही थी गोल्डन गर्ल का, क्योंकि वो थिक कंसिस्टेंसी में होता है और उसका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा है और बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में है। ज़बरदस्त इसका प्लांट है, मैं आपको आगे दिखा दूँगी कितना इसका फुल जार होता है और इसके अलावा ये आपके सिक्स मंथ निकाल देगा आराम से इजीली। वैसे तो ना पार्लर्स में शेफूज़ का जो फेशियल ब्लॉन्ड है ना वो यूज़ होता है, जो थोड़ा सा फ्रोज़ी कलर का होता है। टीन की गर्ल्स की ब्लीच के बारे में मैंने आपसे बात की थी कि वो क्या यूज़ होती है। टीनेजर गर्ल्स जो होती हैं ना, उनकी जो ब्लीच इस तरह बनाई जाती है कि डेवलपर यूज़ किया जाता है, ब्लीच पाउडर थोड़ा कम यूज़ किया जाता है, इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता। और वैसे आ, ना उसके बीच में जो हम यूज़ करते हैं पार्लर्स में जो हमने सीखा है वो ये जो जड़ी बूटी का पाउडर होता है ना वो यूज़ किया जाता है उसके बीच में स्क्रब का। और और उसको ऐड कर दिया जाता है और मिक्सअप कर दिया जाता है, उसमें अर्क गुलाब ऐड किया जाता है, शाइनर ऐड किया जाता है और उसको अच्छा सा पेस्ट बना लिया जाता है। अगर आपके पास इस तरह का लाइटनिंग किस्म का आ, ये ज़ाफ़रानी लाइटनिंग स्क्रब नहीं है तो फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल स्क्रब भी टीनेजर गर्ल्स ये ज़ाफ़रानी स्क्रब आप ले सकते हैं किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से। ज़ाफ़रानी lightening scrub with extract of natural herbs, इसमें ऐड है ज़ाफ़रान, एलोवेरा, संदल पाउडर, आलमंड और बीसाबोलो रॉस ऐड है इसके अंदर। आप ले सकते हैं किसी भी कॉस्मेटिक से आपको मिल जाएगा। जड़ी बूटी है और नेचुरल हर्ब ट्रीटमेंट है स्किन का, for professional use for only. ये पार्लर्स में यूज़ होता है ज़ाफ़रानी स्क्रब, इसका आप भी कर सकते हैं फेस के ऊपर और टीनेजर को भी लगा सकते हैं, इसमें ऐड कर सकते हैं ब्लीच में। बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट, बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलता है इस ब्लीच का। और मैं आपको बता दूं कि गोल्डन गर्ल का आप यूज़ कर सकते हैं, मैं खुद यूज़ करती हूँ, इतनी अच्छी स्किन हो जाती है क्योंकि वो थिक सी कंसिस्टेंसी होती है उसकी। और जो सिल्की की है ना वो बिल्कुल लिक्विड फॉर्म की होती है, वो भी अच्छा है डेवलपर, लेकिन वो लिक्विड फॉर्म होगा। आप जैसे स्किन के ऊपर लगाएंगे ऐसे लगेगा जैसे आपने पानी लगा लिया है।
और ब्लीच नहीं है, ब्लीच तो वो होती है ना जो थोड़ी थिक सी होती है फेस के ऊपर, पता चले ब्लीच लगी है तो हेयर्स जो हैं वो गोल्डन हो। आप लोगों को मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी ब्लीच के हवाले से कि पार्लर्स में ब्लीच किस तरह यूज़ होती है, कौन सी प्रोडक्ट्स यूज़ होती हैं, कौन सी प्रोडक्ट्स अच्छी हैं, थिक हैं, कौन सी प्रोडक्ट लिक्विड फॉर्म में हैं और टीनेजर गर्ल्स की ब्लीच में क्या यूज़ होता है, कैसे बनती है। अगर आपको इंटरेस्टेड है तो आप आगे मुझे बताइएगा कि मैं वो खुद आपको बना के दिखाऊंगी और रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी जी। तो और जो फेस के ऊपर नॉर्मल पार्लर्स में किस तरह ब्लीच बनाई जाती है, यूज़ की जाती है, ये सब बातें आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं। इंशाल्लाह आप लोगों को मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा, beauty tips daily life तो आप लोग देखिएगा और यहाँ मैं एंड करूँगी। अगर आप लोगों को मेरा व्लॉग अच्छा लगता है तो आप लोग इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बताएं आप लोगों को कौन से प्रॉब्लम्स हैं स्किन के, मैं उसके ऊपर वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, बाय बाय, टेक केयर।